मैं पहले दिन से ये कह रहा था जब से गवर्नर बन के आया हूँ कि मैं प्रदेश में कोई अंडरहैंड डिफेक्शन से, डर से, दबाव से या हॉर्स ट्रेडिंग से कोई सरकार बनेगी उसके पक्ष में नहीं हूँ। मैं उसके बदले चाहूँगा कि चुनाव हो, चुनी हुई सरकार आए और वो अपने प्रदेश को चलाए। पिछले पंद्रह दिन से मुझे शिकायतें आ रही थी कि हॉर्स ट्रेडिंग भी हो रही है, एमएलए को डराया भी जा रहा है, धमकाया भी जा रहा है। अब ये कुछ कहें आप पूछ सकते हैं, महबूबा जी ने खुद मुझसे शिकायत की थी मेरे एमएलए को डराया जा रहा है। दूसरे पक्ष के लोगों ने कहा था कि बहुत बड़े पैमाने पर रुपया बांटने की तैयारी है। तो ये सारी चीज़ें जानते हुए मैं ये नहीं कर सकता था कि मैं किसी को मौका दे दूं और वो फिर बड़े पैमाने पे ख़रीद फरोख्त करे और स्टेट को डिस्टेबलाइज करे। उस वक्त जब हमारी फोर्सेस जान की बाजी लगा के चुनाव करा रही हैं, ऐसा चुनाव कभी हुआ नहीं है। चार चरण के चुनाव में एक चिड़िया की कैजुअल्टी नहीं हुई है। बड़े पैमाने पे लोग गांव में आके वोट कर रहे हैं। ये फोर्सेस तो वो हैं जो डेमोक्रेसी, ग्रास रूट डेमोक्रेसी को बिल्कुल नहीं चाहती थी और ये अचानक ये देख के कि ओहो ये तो बहुत हमारे हाथ से चीज़ें निकल रही हैं, एक अनहोली अलायंस करके मेरे सामने आ गए थे। तो मैंने किसी का पक्षपात नहीं किया, मैंने दूसरे पक्ष को भी नहीं सुना है और इनको भी नहीं सुना है। मैंने जो जम्मू-कश्मीर की जनता के पक्ष में था वो काम किया।